हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to another video. तो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो यहाँ मैंने ले लिया है boneless chiken. Boneless chiken को मैंने छोटे छोटे पीस करके काट दिया। तो चले रेसिपी की तरफ। तो यहाँ मैंने कढ़ाई ले लिया, कढ़ाई में ऑयल डाल दिया। ऑयल मेरा गर्म हो चुका है तो इसमें मैं डाल दूँगी नमक, क्योंकि ऑयल मेरा ज़्यादा गर्म हो चुका है। अब जब मैं इसमें गार्लिक पेस्ट डालूँगी तो जल जाएगा, तो इसीलिए मैंने पहले नमक डाल दिया ताकि ऑयल जो है वो ठंडा हो जाए। साथ में मैंने डाल दिया करी पत्ता। अब मैं डालूँगी गार्लिक पेस्ट। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। मैं यहाँ कोई खड़ा मसाला नहीं दूँगी क्योंकि आज का चिकन थोड़ा अलग बनेगा। तो कभी-कभी होता है ना फ्रेंड्स, ऐसे boneless chiken घर में वेस्ट हो जाता है, कोई नहीं खाता, तो हमें चिंता हो जाता है कि अब इस इसका क्या करूँ। तो कभी-कभी कीमा बना लेते हैं और कभी-कभी पकौड़े बना लेते हैं, लेकिन इस तरह से बनाने से आपका एक मज़ेदार शानदार रेसिपी बन जाएगा और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो गार्लिक मेरा हो गया है। अब मैंने डाल दिया यहाँ सूखा लाल मिर्च, साथ में मैंने डाल दिया थोड़ा ज़ीरा। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी, फिर मैंने डाल दूँगी चिकन। मैंने डाल दिया चिकन। चिकन को मैं ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, ऐसे तो मैं हर चीज़ थोड़ा फ्राई करती हूँ क्योंकि फ्राई करने से फ्लेवर अच्छा आता है, लेकिन आज मैं इसे फ्राई नहीं करूँगी। boneless chiken जो है वो फ्राई करने से और सख्त हो जाता है, सख्त के वजह से कोई नहीं खाना चाहता, तो इसीलिए आज मैं सॉफ्ट और मज़ेदार रेसिपी बना रही हूँ आपके लिए। तो थोड़ी देर मैं इसे ऐसे मिलाऊंगी, फिर मैं इसमें डाल दूँगी बाकी का मसाला। और आज मैं इस रेसिपी में कोई पानी नहीं डालूँगी इस चिकन में, इसे मैं बनाऊँगी दूध के साथ। हेल्दी भी हो जाएगा और मज़ेदार टेस्टी हो जाएगा। तो यहाँ मैंने डाल दिया दो बड़े बड़े प्याज, बारीक कटा हुआ प्याज। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, कस्तूरी मेथी वन टेबल स्पून मैं डाल दूँगी। तो डाल दिया कस्तूरी मेथी। अब मैं डालूँगी chicken masala one tablespoon, biryani masala two tablespoon, tandoori biryani masala डालूँगी। अगर आपके पास बिरयानी मसाला नहीं है, तंदूरी बिरयानी मसाला नहीं है, तो प्लेन बिरयानी मसाला भी डाल सकते हैं, और नहीं है तो नहीं डाल सकते, स्किप कर सकते हैं। अब सब मसाला डालना हो गया है मेरा। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी।
फ्लेम मैंने पहले से ही कम करके रख दिया था ताकि चिकन जो है वो फ्राई ना हो सके और चिकन का पानी जो है वो अच्छी तरह से निकल जाए तो चिकन मेरा सॉफ्ट हो जाएगा। तो मिलाना हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कलर बहुत अच्छा आया है, देखने में बहुत लाजवाब लग रहा है। अब मैं दस मिनट के लिए इसे ढक कर रख दूँगी कम आँच में, ताकि चिकन का पानी भी निकल जाए और चिकन भी पक जाए। तो आज मैं इसके साथ बनाने वाली हूँ जीरा राइस। जीरा राइस का रेसिपी मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने ढक दिया, कम फ्लेम में रख दूँगी मैं और दस मिनट के बाद निकाल दूँगी। दस मिनट हो चुका है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं चिकन ने पानी छोड़ दिया है और मसाला जो है वो अच्छी तरह से भुन गया है। खुशबू बहुत ज़्यादा निकल रहा है फ्रेंड्स। अब मैंने डाल दिया आधा कप दूध। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप एक कप भी डाल सकते हैं। दूध के साथ आप मलाई मलाई भी डाल सकते हैं। अगर दूध नहीं है आप, आपके पास तो आप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। Milk powder, direct milk powder नहीं डाल सकते, उसमें पानी मिला के आप डाल दीजिए। तो रेसिपी मेरा रेडी हो गया है। अब मैंने यहाँ डाल दिया धनिया पत्ता और इसे गार्निश कर दिया। अब मैं इसे सर्व कर देती हूँ जीरा राइस के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप भी इसे एक बार बनाइए, खाइए और अपनों को खिलाइए। ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा बनता है ये। मेरे बच्चे भी boneless chiken नहीं खाते। अगर मैं चिली चिकन या चिकन पकौड़ा या कीमा बनाती हूँ तो खाते हैं, लेकिन इस तरह बनाने के बाद उन लोगों को बहुत अच्छा लगा। आप भी बनाइए और खाइए। तो मिलते हैं अगले अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
Pan five.